जय हिंद बच्चों, अर्थशास्त्र गुरुजी की क्लास में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है two schools of thoughts relating to macro economics, classical and Keynesians. तो आज हम ये वाला विषय पढ़ने वाले हैं, समष्टि अर्थशास्त्र से संबंधित दो प्रमुख विचारधाराएं, परंपरावादी और केन्जीयन विचारधाराएं। चलिए शुभारंभ करते हैं। समष्टि अर्थशास्त्र से संबंधित दो प्रमुख विचारधाराओं की जब हम बात करते हैं, ये हमारा +2 मैक्रो का पहले चैप्टर का दूसरा टॉपिक रहेगा। ये छोटा सा टॉपिक है प्यारे बच्चों। जब हम अर्थशास्त्र अध्ययन की बात करते हैं तो इसका जो दूसरा भाग समष्टि अर्थशास्त्र हम पढ़ते हैं तो इसमें दो प्रमुख विचारधाराएं हमारे सामने आती है। उसमें एक है हमारी Classical, दूसरी Keynesian. तो दो तरह का मुख्य आ जाता है। पहला हम पढ़ते हैं the classical schools of thoughts, जिसमें परंपरावादी विचारधारा जिसको हम कहते हैं। दूसरा हम इसमें समझते हैं the Keynesian schools of thoughts, Keynesian विचारधारा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं परंपरावादी विचारधारा या Keynesian the classical schools of thoughts क्या है। जो हमारे परंपरावादी और नव परंपरावादी जो अर्थशास्त्री थे, उसमें जैसे उसमें मिल, माल्थस, पीगू, रिकार्डो आदि, इनके अनुसार ये अर्थशास्त्री स्वतंत्र बाजार अर्थव्यवस्था के पक्षधर थे। ये फ्री इकॉनमी या फ्री मार्केट के पक्षधर थे। तो फ्री इकॉनमी, फ्री मार्केट से हमारा अभिप्राय है जिसमें सरकार आर्थिक क्रियाओं में कोई हस्तक्षेप नहीं करती है, जैसे उत्पादन है, निवेश है, उससे दूर रहती है। तो free market means no government interference in economic activity like production, consumption and investment etcetera. तो ये अर्थशास्त्री परंपरावादी इस विचारधारा के पक्षधर थे। उनके अनुसार जो है अर्थव्यवस्था हमेशा ही पूर्ण रोजगार संतुलन में रहेगी, उसी स्वतः ही वहाँ पे अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार और full utilization and optimum resources use होता है। वो कहते हैं कि हमेशा ही ऐसा उसमें स्वतंत्र बाजार अर्थव्यवस्था में ये होता है। वो इस मत में थे कि उत्पादन और रोजगार का जो है वो मैक्सिमम अधिकतम स्तर इसमें लेवल होता है स्वतंत्र बाजार अर्थव्यवस्था में। फुल यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज के साथ साथ फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल भी होता है। और वो सामान्य स्थिति इसको कहते हैं कि फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल क्या है, इसकी नॉर्मल फीचर होगा, सामान्य स्थिति होगी बाजार में। और, और उनका मत साथ में ये था कि अगर कभी अर्थव्यवस्था में असंतुलन आ भी जाए, कभी पूर्ण जो रोजगार संतुलन है वहाँ से कम अधिक अगर वो इक्विलिब्रियम पॉइंट से हट भी जाए, डिसअपियर हो भी जाए, तो ऐसी स्थिति में ऑटोमेटिकली रिकवरी अर्थव्यवस्था स्वतः ही वो स्वचालित तरीके से संतुलन बिंदु पर आ जाएगी। दूसरे शब्दों में क्या है कि unemployment and a state of disequilibrium will only be a temporary in nature. तो ये अस्थाई होगा। अगर वो अर्थव्यवस्था अस्थाई रूप से कभी संतुलन से बाहर हो भी गई तो स्वतः ही ऑटोमेटिकली वो संतुलन में आएगी। ये विचारधारा थी परंपरावादी अर्थशास्त्रियों की। उसके बाद हम दूसरे अब हम समझते हैं विचारधारा, वो है Keynesian schools of thought, Keynesian विचारधारा। ये प्यारे बच्चों अधिक व्यवहारिक और प्रैक्टिकल विचारधारा भी है, क्योंकि 1930 की जो महामंदी है उसके बाद अर्थव्यवस्था और आर्थिक क्रियाओं का पूरा प्रक्रिया बदल गई थी। तो इसलिए इनकी जो विचारधारा है ये अकेले केन्स नहीं है, केन्स के साथ बहुत से और भी अर्थशास्त्री है, पर इस पूरी टीम या सेना के केन्स इसमें जो है सेना नायक की तरह है, तो मुख्य इनके नाम से इसको आगे हम पढ़ते हैं। वो इसको पूरी तरह से उनका पॉइंट ऑफ जो वो डोमिनेट करते हैं। उनके अनुसार क्या है, पूर्ण रोजगार जो है वो बाजार अर्थव्यवस्था की सामान्य स्थिति नहीं है, नॉर्मल सिचुएशन अर्थव्यवस्था की नहीं है। उनके अनुसार जो अपने Keynesian विचारधारा है वो बोल रहे हैं कि बाजार में जब बेरोजगारी फैलती है तो उसको दूर करने के लिए सरकार मूक दर्शक नहीं रह सकती है, उसको हस्तक्षेप इंटरफेयर करना पड़ता है आर्थिक क्रियाओं में, ताकि वो उस बेरोजगारी जो फैल रही है, उत्पादन स्तर गिर रहा है, ये उन्होंने अनुभव किया था 1930 की महामंदी के बाद। वो सारा अध्ययन करने के बाद उन्होंने ये कहा कि भाई सरकार हस्तक्षेप करना पड़ेगा, सरकार को, हम या सरकार जो है वो मूक दर्शक बन के नहीं रह सकती है, उसको आर्थिक क्रियाओं में हस्तक्षेप करना पड़ेगा, तभी जाके वो आर्थिक क्रियाओं में जब उत्पादन निवेश संबंधी आर्थिक क्रियाओं में भाग लेगी तो उत्पादन और रोजगार के स्तर को बढ़ा सकते हैं, तभी अर्थव्यवस्था में सुधार हो सकता है। ये मुख्य अंतर हमारा आ जाता है परंपरावादी और Keynesian विचारधारा। यदि छोटा क्वेश्चन ये प्यारे बच्चों दो नंबर का आता है तो हम तो इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं। बेसिक डिफरेंस दोनों में क्या है कि Classical जो Schools of Thoughts है वो कहते हैं कि स्वतंत्र अर्थव्यवस्था है, अर्थात मतलब free economy means no government interference in economic activity like production and saving investment etcetera. सरकार हमेशा फुल यूटिलाइजेशन स्तर पर होती है, पूर्ण रोजगार संतुलन स्तर होता है, साधनों का कुशल प्रयोग होता है, ये ऑप्टिमम प्रोडक्शन यूज इस अर्थव्यवस्था में होता है। और अगर कभी अल्पकाल में, अगर कभी अल्पकाल में असंतुलन आ भी गया तो वो ऑटोमेटिकली रिव्यू होगा। ये है Classical थॉट। दूसरी तरफ Keynesian क्या बोलते हैं कि ऑटोमेटिकली ये रिमूव नहीं होगा। अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी जब फैलती है तो उसको डिसअपियर करने के लिए गवर्नमेंट मस्ट इंटरफेयर, सरकार को हस्तक्षेप करना पड़ेगा, आर्थिक क्रियाओं में भाग लेना पड़ेगा और सरकार को उत्पादन और निवेश संबंधी आर्थिक क्रियाएं में आना पड़ेगा, जिससे कि उत्पादन और रोजगार के स्तर में वृद्धि होगी। और ये संतुलन और जो पूर्ण रोजगार है वो ऑटोमेटिकल फिनोमिना नहीं है, स्वचालित तरीके से बाजार में नहीं आता है, ये लाना पड़ेगा और ये दायित्व सरकार का है। तो।